हेलो स्टूडेंट, जैसा कि आपने थंबनेल में देख लिया होगा, ये एक भूल सुधार Video, मतलब कि कुछ पिछले लास्ट Video में कुछ गलती हो गई थी। दो क्वेश्चन हमने आपको बताए थे जो कि लग रहा था हमें कि वो गलत दिए हुए हैं पेपर में। तो आइए देखते हैं उसमें ऐसा क्या गलती थी और हमसे कैसे गलत हो गया। उन Video को करेक्टेड Video है, सॉरी उसके लिए आपको थोड़ा टाइम वेस्ट होगा, दस मिनट का एक्स्ट्रा आज Video बनाना पड़ रहा है उसके लिए, कि क्योंकि हालांकि वो थोड़ा सा मिस्टेक हो गया था, कुछ हमारा मिसप्रिंट हो गया था। आइए देखते हैं उन Video में क्या होता है। एक ये क्वेश्चन था जो आप देख रहे हैं और एक ये क्वेश्चन था। ये दो क्वेश्चन आज हम दोबारा से करेंगे और जानेंगे कि इनमें क्या गलती हमने लास्ट Video में कर दी थी। तो देखिए पहले क्वेश्चन शुरुआत करते हैं। ये देखिए आपकी स्क्रीन में पहला क्वेश्चन लिखा हुआ है, इसको इस बार हम जूम करके थोड़ा सा लिख रहे हैं। तो इसमें आप ध्यान से देखिए, सबसे पहले इक्कीस और सात वाली चीज़ देख लीजिए, उसके बाद देखते हैं। देखिए इक्कीस लिखा है, उसके बाद कुछ ऐसा बना है और ये सात। अगर आप मेरा लास्ट Video देखें और ध्यान से देखिए, देखिए कंप्यूटर में एक्चुअली जो छोटा सा दिख रहा था उसको हमने ये डिवाइड को प्लस समझ लिया था और प्लस करके क्वेश्चन कर दिया था, इस वजह से आंसर रॉन्ग हो गया था। और एक चीज़ और, सबसे पहले तो thank you very much, आपने हमें व्हाट्सअप पर मैसेज करके ये बताया कि यहाँ पर हमने गलती की है, आपको बहुत बहुत धन्यवाद। आप ऐसे ही हमें कमेंट बॉक्स में या व्हाट्सअप में या इंस्टा फेसबुक कहीं पर भी अगर आप हमको मैसेज करेंगे, आप उसका ज़रूर आपको रिप्लाई मिलेगा और हम ज़रूर यहाँ पर Video में प्रॉपर अपनी गलती सुधारेंगे। तो देखिए एक ये गलती थी इस क्वेश्चन में, क्या किया था हमने, डिवाइड को प्लस समझ लिया था और पूरा आंसर इसमें मिला ही नहीं था, मेरा आंसर वन आ रहा था जबकि आंसर इसका ट्वेल्व आना चाहिए। तो आइए देखते हैं ये कैसे सही होगा। आप इसको डिवाइड इस बार करके करेंगे तो देखेंगे कैसे इस क्वेश्चन को करना है। चलिए करते हैं बिना किसी देरी के। क्वेश्चन दिया हुआ है seventeen point five into three minus twenty one, ये डिवाइड था, इसको हमने प्लस मान लिया था, माइनस थ्री इंटू ट्वेल्व पॉइंट फाइव, ठीक है। तो अब देखिए जब बॉडमास रूल लगाएंगे, जैसे कि हमने आपको बताया था बॉडमास आपको याद भी ना हो तो सबसे पहले क्या करना है, डिवाइड करना है, फिर मल्टीप्लाई करना है, उसके बाद प्लस और उसके बाद माइनस। ये चार सीक्वेंस आप याद कर लीजिए, ठीक है। तो सबसे पहले अगर डिवाइड करना है, यहाँ पर देखिए सबसे पहले एक एक लाइन करेंगे, आज तो दो ही क्वेश्चन लेने हैं तो आसानी से हो जाएगा। सबसे पहले डिवाइड कर लेते हैं, इसको ऐसा ही लिख लेते हैं यहाँ पर इंटू तीन, इक्कीस में सात को डिवाइड करेंगे तीन बार जाएगा, बहुत ही ज़्यादा ईजी है, और इसको ऐसा ही लिख लेते हैं। अब देखिए अगली लाइन में क्या करना है, हमको मल्टीप्लाई करना है, तो इन दोनों को मल्टीप्लाई कर लीजिए, इन दोनों को मल्टीप्लाई कर लीजिए। मल्टीप्लाई कल भी किया था, इस बार ज़्यादा टाइम नहीं लगाते हैं, डायरेक्ट शॉर्टकट में सर्च करते हैं। देखिए कैसे करते हैं, सत्रह दी को इक्यावन और आधा लिखा है, आधे को तीन बार मल्टीप्लाई करने में डेढ़ होता है, इक्यावन और डेढ़ कितना हो गया, बावन दशमलव पाँच हो गया, माइनस तीन ऐसे लिखे रहेंगे। और ये देखिए साढ़े बारह लिखा है, बारह तीन छत्तीस होता है और आधे का फिर से तीन गुना करेंगे तो डेढ़ हो जाएगा, छत्तीस और डेढ़ कितना हो गया, सैंतीस दशमलव पाँच। ऐसे करते हैं मल्टीप्लाई जल्दी से। अब देखिए बावन में से तीन भी घटाना है और सैंतीस दशमलव पाँच भी घटाना है, तो पहले सैंतीस दशमलव पाँच घटा लेते हैं, फिर तीन घटा लेंगे। देखिए यहाँ पे लिख लेते हैं सैंतीस दशमलव पाँच, इसके नीचे घटाइए, ये जीरो हो गया, बारह में से सात गए पाँच, ये चार बचा और ये एक आ गया, पंद्रह आ गया, यानी देखिए सैंतीस पंद्रह बावन होता है, ऐसे भी दिख रहा है। अब ये पंद्रह आ गया, पंद्रह में से तीन चले जाएंगे, कितना आ जाएगा, बारह आ जाएगा। तो ये करेक्ट आंसर था जो कि हमने यहाँ पर प्लस करके मिस्टेक कर दी और ये गलत हो गया और हमें दोबारा इसको सुधारना पड़ रहा है, ठीक है। तो इसके लिए माफ़ी चाहेंगे। इसका आंसर ऑप्शन नंबर टू सही है, ये क्वेश्चन सही दिया होता, बस वो एक्चुअली दिख नहीं रहा, इतना ज़्यादा मिनिमम लिखा हुआ है ना, लैपटॉप में अभी भी हमको नहीं दिख रहा है, वो जब हमने ध्यान से देखा उसको जूम करके तो लगा ऐसा। ठीक है, चलिए फिर अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगले क्वेश्चन में हमने क्या गलती की थी उस क्वेश्चन आप देखिए, जब तक पढ़िए हम इसको इरेज करते हैं। ये क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर लगा हुआ है। इस क्वेश्चन को हमने पूरा डिटेल में बताया था, बस एक गलती कर दी थी, देखिए क्या गलती थी उस पर डील करते हैं सबसे पहले। तो कल देखिए हमने कन्वर्जन आपको बता दिया था पूरा, क्या क्या बताया था एक बार जल्दी से बता देते हैं एक बार फिर से। सबसे छोटी यूनिट होती है एम एम, उसके बाद आता है एक सेंटीमीटर में हमने बताया था दस एम एम, फिर एक डेसीमीटर में बताया था हमने दस सेंटीमीटर, और उसके बाद बताया था एक मीटर में दस डी सी एम, या इसी को दस डी एम को वापस सी एम में कन्वर्ट करेंगे तो कितना हो जाएगा सौ सेंटीमीटर, या इसी को अगर एम एम में कन्वर्ट करना है तो क्या लिख देंगे हजार एम एम। इस तरह करते हैं क्वेश्चन को, मतलब एक एक जीरो बढ़ता जा रहा है। देखिए मीटर से किया डेसीमीटर तो दस हो गया, अब डेसीमीटर को वापस सेंटीमीटर करेंगे तो एक और जीरो लग जाएगा, और जब सेंटीमीटर से वापस एम एम में पहुंचेंगे तो एक और जीरो लग जाएगा। तो ये चीज़ थी, ये हमने कल आपको सिखा दी थी और प्रॉपर डिटेल में सिखाई थी। बस क्वेश्चन जो गलत कर दिया था वो कहाँ पर गलत हुआ था, आइए देखते हैं वो कैसे गलत हुआ था। देखिए क्वेश्चन लिख लेते हैं यहाँ पर। सबसे पहले क्वेश्चन दिया हुआ है पचासी सौ एम एम, इसको पूरा लिख लेते हैं। उसके बाद यहाँ कामा दिया हुआ है, फिर है 800 सेंटीमीटर 8 एम एम, उसके बाद दिया हुआ है 80 डेसीमीटर 8 सेंटीमीटर, उसके बाद 8 मीटर। ये चार चीजें दी हुई है। गलती कहाँ हुई थी हमसे कल? कल हमसे गलती यहाँ पर हो गई थी कि हमने ऑटोमेटिक यहाँ पर और यहाँ पर कामा मान लिया था और हमको लग गया था कि ये छः डिजिट दी हुई हैं और हम एज ए छः डिजिट क्वेश्चन कर रहे थे, जबकि ऐसा नहीं है। ये पूरा एक वर्ड दिया हुआ है और ये पूरा एक वर्ड दिया हुआ है। आप गौर से देखिए कामा नहीं लगा हुआ क्वेश्चन में। तो यहाँ पर ये मेरी बहुत एक तरह से ब्लंडर था ये मेरा, उसके लिए बहुत बहुत आपसे माफ़ी चाहेंगे। तो ये एक ब्लंडर था एक तरह का, ऐसा आप लोग मत करिएगा। इसी वजह से हम ये Video भी बना रहे हैं कि आप लोग ऐसी गलती ना कर दे पेपर। हमारा चलता है ठीक है, हमने यहाँ पर एक बार रिवीजन कर लेंगे, हम यहाँ पर बता देंगे हमारा, बट आप अगर पेपर में ऐसा गलती कर दी तो शायद हो सकता है कि एक नंबर एक क्वेश्चन से आपका पेपर रुक जाए। तो इस वजह से हमारा ये Video बनाना बहुत ज़्यादा जरूरी था। ऐसी गलती मत करिएगा, कामा नहीं लगा, ये सिर्फ चार चीज़ें दी हुई है। अब हम इस क्वेश्चन को करेंगे, कैसा होता है देखिए। एम एम सबसे छोटा है, एम एम इकाई सबसे छोटी होती है पता है, तो इसको कन्वर्ट करने की जरूरत नहीं है, तो पचासी सौ एम एम हो गया सीधा सीधा, इसका तो कुछ कर नहीं सकते। सबसे छोटे में कन्वर्ट करेंगे, सबको एम एम में कन्वर्ट करेंगे। अब लिखा है 800 सेंटीमीटर 8 एम एम, तो 800 सेंटीमीटर में एम एम कितना होगा, एक जीरो लगा देंगे, 8000 हो जाएगा एम एम में। और ये कितना लिखा है 8 एम एम, तो 8000 प्लस 8 कितना हो जाएगा, 8008 एम एम। ठीक, ये इजी था। अब चलते हैं डेसीमीटर में, यहाँ पर बढ़ते हैं। 80 डेसीमीटर, अभी अभी हमने बताया डेसीमीटर को कन्वर्ट करेंगे किसमें, सेंटीमीटर में, तो क्या हो जाएगा आठ सौ सेंटीमीटर। और सेंटीमीटर से वापस एम एम में जाएंगे तो एक जीरो और लगा देंगे, कितना हो जाएगा, आठ हज़ार एम एम। इसकी बात कर लेते हैं, क्या लिखा है, आठ सेंटीमीटर लिखा है, तो इसका मतलब क्या हो जाएगा, अस्सी एम एम हो जाएगा। तो देखिए अस्सी और आठ हज़ार एम एम, इन दोनों को जोड़ देंगे कितना हो जाएगा, आठ हज़ार अस्सी, यानी कि eight zero eight zero M M. ये हो गई तीसरी डिजिट हमारी। अब आते हैं चौथी डिजिट में, ये क्या लिखा है, एट मीटर लिखा हुआ है। मीटर को कन्वर्ट करते हैं किसमें, सबसे पहले डेसीमीटर में कर लेते हैं तो अस्सी डेसीमीटर हो जाएगा। अस्सी डेसीमीटर को सेंटीमीटर में करेंगे तो आठ सौ सेंटीमीटर हो जाएगा, और सेंटीमीटर को एम एम में करेंगे तो क्या हो जाएगा, आठ हज़ार एम एम हो जाएगा। ये चीज़ है, चार चीज़ें दी हुई है। अब आप क्लियरली बता सकते हैं कौन सबसे बड़ा है कौन सबसे छोटा है। क्वेश्चन में दिया गया था कि बढ़ते क्रम में घटते क्रम में लिखना है, लंबाइयों के घटते क्रम में लिखिए, यानी कि सबसे बड़ा सबसे पहले, उसके बाद उससे छोटा, उससे देखिए सबसे बड़ा तो यहाँ पर ऑब्वियसली ये दिख रहा है पचासी सौ एम एम। तो सबसे पहले हम इस वाले डिजिट को लिखेंगे, यहाँ पर नंबर डाल दे रहे हैं एक। उसके बाद क्या इससे छोटा है, देखिए ये इसके बाद इससे छोटा दिख रहा है अस्सी अस्सी, तो यहाँ लिखे दे रहे हैं दो। अस्सी अस्सी के बाद कौन सा आ रहा है, आठ हज़ार आठ, तीन यहाँ पर लिखे दे रहे हैं, और ये इसके लास्ट में ये आ गया चार। तो इस सीक्वेंस में अरेंज होना है। तो देख लीजिए सबसे पहला पचासी सौ किसमें दिया है, पहले ऑप्शन में दिया हुआ है और चौथे ऑप्शन में दिया है, ठीक है दोनों। अगला दे, देखते हैं क्या है। पहले ऑप्शन देखिए आठ सौ सेंटीमीटर दे दिए, जबकि ये तीसरे नंबर पे आना है, तो ऑब्वियसली चौथा नंबर सही होगा। देखिए चौथे नंबर में क्या दिया हुआ है, अस्सी डी डेसीमीटर और आठ सेंटीमीटर, दूसरा सही है। उसके बाद क्या है, आठ सौ सेंटीमीटर तीसरे नंबर का आ गया, और उसके बाद आ गया आठ मीटर। तो ये ऑप्शन नंबर फोर पर एग्जैक्ट सीक्वेंस दिया हुआ है, कौन कौन सा, एक, फिर ये दो, फिर ये तीन, फिर ये चार, ये सीक्वेंस दिया हुआ है ऑप्शन नंबर फोर में। तो ये भी ऑप्शन इसके सारे सही थे, बस हमने कहाँ गलती कर दी थी, ऑटोमेटिक यहाँ पर कामा मान लिया था, ध्यान नहीं दिया था, एक थोड़ी सी गलती हो गई थी हमसे, तो ये इस वजह से ये क्वेश्चन हमने बोला था कि गलत दिया हुआ, हालांकि ऐसा बिल्कुल भी नहीं, कामा नहीं लगाएंगे तो एग्जैक्टली क्वेश्चन सही है और आंसर भी बिल्कुल सही है। तो आई होप कि आपको ये क्वेश्चन दोनों समझ में आ गए होंगे और यहाँ भी समझ में आ गया क्या हमने गलती कर दी थी, और उम्मीद करते हैं कि आप ऐसी गलती पेपर में रिपीट बिल्कुल भी नहीं करेंगे। घर पे हो जाए हो जाए बट पेपर में कभी ऐसी गलती मत रिपीट करिएगा, एक तरह से इससे आपके क्वेश्चन जा सकते हैं, एक दो क्वेश्चन, ठीक है। तो आई होप आपको समझ में आ गया। यही एक मेरा छोटा सा Video था, एक भूल सुधार Video था। Thank you very much for listening. जय हिंद।